JAYSHRI'S WONDERLAND में आप सभी का स्वागत है। घर के अंदर गंदगी या अशुभ चीज़ें नहीं रखनी चाहिए। ये सब चीज़ रखने से हमारे घर के अंदर लक्ष्मी जी का वास नहीं होता है। ऐसी हमारी मान्यता है कि वास्तुशास्त्र के अनुसार हमारे घर के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें नहीं रखनी चाहिए, वो मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ। ताला दर्पण, आईने पर दीवार पड़ गई है तो टूटा हुआ दर्पण घर में रखने से अशुभ माना जाता है। ऐसी चीज़ों को तुरंत घर के बाहर निकाल देना चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक वस्तु, इलेक्ट्रॉनिक वस्तु खराब हो गई है तो उसे जल्दी ही रिपेयर करवा लेना चाहिए, बल्कि उसे निकाल देना चाहिए। बिगड़े हुए उपकरण को घर में रखने से स्वास्थ्य और सौभाग्य पर बुरी तरह प्रभावित असर हो सकती है, इसलिए इस सभी वस्तु को घर में नहीं रखना चाहिए। खंडित मूर्तियों, खंडित मूर्तियों पूजा स्थान पर नहीं रखना चाहिए। उसे कोई पवित्र स्थान पर नदी या समुद्र में विसर्जन कर देना चाहिए। ये टूटी हुई मूर्ति को रखने से वास्तुशास्त्र का दोष लगता है। बंद घड़ी, घड़ी प्रगति का प्रतीक है, इसलिए बंद पड़ी हुई घड़ी उन्नति में बाधक बन सकती है। वो रिपेयर ना हो तो घर में से दूर कर देना चाहिए, घर में से दूर निकाल देना चाहिए, क्योंकि हमारी प्रगति का बाधक रूप ये घड़ी बन सकती है। पुराने जूते, बिन उपयोगी जूते घर में से निकाल देना चाहिए, वरना वो आपके घर में नेगेटिव एनर्जी और दुर्भाग्य ला सकता है। टूटे हुए बर्तन, टूटे हुए बर्तन को, टूटे हुए बर्तनों का उपयोग नहीं करना चाहिए, वो घर में नेगेटिव एनर्जी ला सकता है। टूटा हुआ बर्तन तुरंत घर के बाहर निकाल देना चाहिए। ये टूटी हुई सब चीज़ों को रखने से वास्तुशास्त्र का दोष लगता है। टूटा हुआ फर्नीचर, टूटा हुआ फर्नीचर घर में नहीं रखना चाहिए, अशुभ माना जाता है।
कांच की चीज़ें, टूटे हुआ कांच का वस्तु नहीं रखना चाहिए, उसको घर से बाहर फेंक देना चाहिए। टूटा हुआ फर्नीचर को घर में रखने से अशुभ माना जाता है। घर के छत पर साफ सफाई करनी चाहिए। छत पर कूड़ा पड़ा हुआ है तो तुरंत ही साफ कर लेना चाहिए, नहीं तो वो अशुभ माना जाता है।
इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी के जल्द से सब्सक्राइब कर दीजिए और बाजू में बेल आइकन आता है उसको ज़रूर दबा दीजिए, क्योंकि हम कोई भी वीडियो अपलोड की है तो आपको तुरंत ही नोटिफिकेशन मिल जाए। और आपने इस चैनल के किसी भी वीडियो में लाइक नहीं किया है तो जल्दी के जल्द से आप लाइक कर दीजिए और इस चैनल को कमेंट भी कर दीजिए और हमको सपोर्ट कीजिए।
इस वीडियो का हम इधर एंड कर ले कर रहे कल नए वीडियो के साथ आप सभी को फिर मिलेंगे। आप बाय बाय।